हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं Jamia Millia Islamia के जो है कुछ कोर्सेज़ की कट ऑफ के बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। जैसे कि आप लोगों को पता है कि CUET का रिज़ल्ट आ गया है, इसमें हम बात करने वाले हैं कट ऑफ को लेकर जो है डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए मैं आपको इसमें कुछ कोर्सेज़ की कट ऑफ बताता हूँ और प्रीवियस की कट ऑफ क्या रही है वो भी मैं आपको जो है बताता हूँ कि प्रीवियस ईयर की कट ऑफ क्या रही थी, और धीरे धीरे करके आपको सारी चीज़ें अपडेट किया जाएगा। सबसे पहले अगर हम बात करें BA honours Turkish language and literature की, इसके लिए आपने जनरल टेस्ट दिया होना चाहिए। अब प्रीवियस ईयर जो था आपको पता था कि जो है जनरल टेस्ट जो प्रीवियस ईयर था वो था 300 मार्क्स का, और इस ईयर जो जनरल टेस्ट है वो है 250 मार्क्स का। सबसे पहले तो एक ये चेंजेस है कि 50 मार्क्स कम है। और प्रीवियस ईयर जो कट ऑफ रही थी, अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं, अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं तो आपने अगर 230 प्लस स्कोर किया था तो आपका जो है लास्ट तक के जो है लास्ट लिस्ट तक के एडमिशन्स हो गया था, ठीक है। उसके बाद स्पॉट राउंड भी होते हैं, फर्स्ट लिस्ट, सेकंड लिस्ट, ठीक है। तो वही अगर हम बात करें तो जनरल कैटेगरी के लिए अगर आपको तुर्किश लैंग्वेज लेनी है तो 250 में से जो है आपके कितने मार्क्स आने चाहिए। 250 में से अगर आपके मार्क्स जो है 200 प्लस हैं तो आपके चांसेस हैं कि जो है लास्ट तक के आपका एडमिशन्स हो जाएगा। वही अगर आप मुस्लिम कैटेगरी से हैं या फिर मुस्लिम ओबीसी, मुस्लिम वोमेन, तो आपके 180 प्लस मार्क्स होने चाहिए, तब आपका लास्ट तक के एडमिशन हो जाएगा। अब फर्स्ट लिस्ट की अगर मैं बात करूँ तो फर्स्ट लिस्ट की कट ऑफ जो है क्या रह सकती है। फर्स्ट लिस्ट की कट ऑफ जो है अगर हम बात करें जनरल कैटेगरी के लिए, वो जो है आपकी जो है 222, 225 के जो है आसपास रहने वाली है। ये आपको ध्यान रखना है क्योंकि फर्स्ट कट ऑफ जो है ज़्यादा रहती है, उसके बाद सेकंड डाउन होती है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। वही अगर हम बात करें बी ऑनर्स संस्कृत के लिए जनरल टेस्ट में, इसमें क्या होता है स्पॉट राउंड भी आता है। इसमें तो अगर आपने अप्लाई किया था तो इसमें तो जो है चांसेस हैं कि पूरा पूरा कि आपके एडमिशन्स हो ही जाएंगे। तो इसमें तो एंड तक के स्पॉट राउंड्स भी चलते हैं। जिन बच्चों ने बस सिर्फ CUET दिया है उनका भी इसमें एडमिशन्स हो जाता है, ठीक है। ऐसे ही अगर हम बात करें बी ए ऑनर्स फ्रेंच के लिए, बी ए ऑनर्स फ्रेंच के लिए भी जो है अगर मैं बात करूँ, आप जनरल कैटेगरी से हैं तो अगर आपके 215 प्लस मार्क्स हैं तो आप सेफ हैं, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और अगर आप जो है reservation category Muslim, Muslim OBC, Muslim OBC, Muslim OBC, Muslim women category से हैं तो आपके अगर जो है 195 प्लस मार्क्स हैं तो आपका लास्ट तक के जो है एडमिशन्स हो जाएगा। और दूसरा अगर मैं बात करूं कि जैसे पीडब्ल्यूडी कैटेगरी की cut off, Jammu Kashmir, Kashmiri migrant, इनकी कट ऑफ का क्या होता है, डिपेंड करता है कि कितने नंबर ऑफ कैंडिडेट्स ने अप्लाई किया है। अब पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से मान लीजिए एक बच्चे ने अप्लाई किया, फिर चाहे आपके मार्क्स जो है 100 हो, 10 हो, 250 हो, मैटर नहीं करता, आपका डायरेक्ट एडमिशन हो जाएगा। वही अगर मान लीजिए 10-12 बच्चों ने अप्लाई किया तो अब आपकी कट ऑफ डिसाइड होगी उन 10-12 बच्चों में से भी जिनके भी हाईएस्ट मार्क्स होंगे। तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये थी हमारी बी ए ऑनर्स फ्रेंच की कट ऑफ, ठीक है। बाकी कट ऑफ हम जो है नेक्स्ट वीडियो में जो है डिस्कस करने वाले हैं। Thank you.